Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी वीडियो वीपीडीओ एग्जाम के रिगार्डिंग आप सभी को study with Aim के द्वारा उत्तराखंड की न्यू सीरीज़ प्रोवाइड की जा रही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सीरीज़ है और इस सीरीज़ में उत्तराखंड के एकदम यूनिक क्वेश्चंस आप सभी को दिए जा रहे हैं। साथ ही साथ क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी इस सीरीज़ में ही बताए जा रहे हैं, जो कि वीडियो वीपीडीओ एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो आप सभी लोग हमारी सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज़ ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए इस सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं और इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, Indian veterinary research institute Uttarakhand में कहाँ स्थापित है? तो देखिए, Indian veterinary research institute Nainital जनपद के मुक्तेश्वर में स्थापित है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना 1893 में मुक्तेश्वर में की गई। इसके निर्माण का श्रेय अल्फ्रेड लिंगार्ड को जाता है। देखिए, इसका सर्वप्रथम नाम इंपीरियल बैक्टीरियोलॉजिकल लेबोरेटरी था। 1925 में इसका नाम बदलकर imperial institute of veterinary research रखा गया। और अल्फ्रेड लिंगार्ड जो हैं, इन्होंने यहाँ पर घोड़ों व गौ पशुओं में होने वाले सर्रा रोग पर शोध किया। 1924 में एडवर्ड्स ने रिंडरपेस्ट नामक टीके की यहाँ पर खोज की। इसके अलावा रानीखेत रोग टीके का आविष्कार भी इसी इंस्टीट्यूट में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस स्थान का बासमती चावल यानी देहरादूनी सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो देखिए, बासमती चावल सबसे अधिक प्रसिद्ध है सूर्यधार का। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। सूर्यधार आपके देहरादून जनपद में स्थित है। देहरादून से महज 35 किलोमीटर की दूरी पर ये स्थित है सूर्यधार गांव। और एक समय में सूर्यधार गांव लाल रंग के बासमती चावल के लिए काफ़ी प्रसिद्ध था। और देखिए, यह गांव अब लगभग विलुप्ति के कगार पर है, लेकिन एक समय में यहाँ पर लाल रंग का बासमती काफ़ी फेमस हुआ करता था। गेहूं और चावल उत्पादन में देहरादून जो जनपद है ये सबसे प्रथम स्थान पर है, इसको आप याद रखेंगे, ये आपका काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में सिंचित कृषि भूमि को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, उत्तराखंड राज्य में सिंचित कृषि भूमि को कहा जाता है तालाब। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए, पर्वतीय भागों में कृषि भूमि को सिंचाई सुविधा के अनुसार विभाजित किया जाता है। पर्वतीय भागों में तीन प्रकार की कृषि पाई जाती है। कौन कौन सी? एक तो हो गई आपकी तालाब, दूसरी उपराव और तीसरी हो गई इजरान। तो तालाब, उपराव व इजरान तीन प्रकार की कृषि यहाँ पर पाई जाती है पर्वतीय भागों में। और देखिए, तालाब भूमि किसे कहा जाता है? वह भूमि जहाँ सिंचाई की सर्वोत्तम व्यवस्था पाई जाती है तो उसे कहा जाता है तालाब भूमि। उपराऊ भूमि पर्वतीय क्षेत्रों की ऊपरी भागों में पाई जाती है जहाँ पर सिंचाई सुविधा की कमी पाई जाती है। और जंगलों के बीच पाई जाने वाली भूमि को कहा जाता है इजरान। देखिए, ब्रिटिश काल के विकेट बंदोबस्त में पर्वतीय भूमि को कितने भागों में बांटा गया था, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ब्रिटिश काल में जो विकेट बंदोबस्त हुआ था उसमें पर्वतीय भूमि को पांच भागों में बांटा गया था। कौन-कौन से भाग थे ये? एक तो था आपका तलाऊ, दूसरा आपका उपराऊ अव्वल, उपराऊ अव्वल, तीसरा है आपका उपराऊ दोयम और चौथा है इजरान, पांचवा है कटीली। तो विकेट बंदोबस्त जो हुआ था ब्रिटिश काल में, इसमें पर्वतीय भूमि को पांच भागों में बांटा गया था: तलाऊ, उपराऊ अव्वल, उपराऊ दोयम, इजरान व कटीली। राज्य की लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या जो है ये कृषि क्षेत्र से जुड़ी हुई है और राज्य में नई कृषि नीति 2011 में जारी हुई। ये आपके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, इन्हें नोट डाउन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, लड़ भरवा भोज किस जनजाति में मुख्य रूप से प्रचलित है? तो देखिए, लड़ भरवा भोज का प्रचलन है थारू जनजाति में। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। थारू जनजाति में विधवा विवाह के अवसर पर लड़की का जो पिता होता है ये अपनी बिरादरी को भोज देता है, जिसे लड़ भरवा भोज कहा जाता है। और थारुओं में विधवा विवाह का प्रचलन है। थारू लोगों का जो विवाह है ये प्रायः माघ या फिर फुलोरा दूज में होता है। विवाह के बाद जब लड़की स्थायी रूप से लड़के के घर रहने आती है तो इस रस्म को कहा जाता है थारू जनजाति के लोगों द्वारा चाला। चाला इस रस्म को कहा जाता है। और वर्तमान समय में थारू जनजाति में कौन सी प्रथा का प्रचलन है, अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो वर्तमान समय में थारू जनजाति में तीन टिकटी विवाह, तीन टिकटी विवाह का प्रचलन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
चमोली का लिंगानुपात कितना है? तो देखिए वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार चमोली जिले का जो लिंगानुपात है ये है 1019। साक्षरता दर की अगर हम बात करें चमोली जनपद के 2011 की जनगणना के अनुसार तो यहाँ पर साक्षरता दर है बयासी दशमलव छः पाँच प्रतिशत, जिसमें पुरुष साक्षरता दर है आपके तिरानवे दशमलव चार जीरो प्रतिशत और महिला साक्षरता दर है बहत्तर दशमलव तीन दो प्रतिशत। चमोली जिले का जनघनत्व है 49। चमोली जिले की दशकीय वृद्धि दर अगर आपसे लोगों से पूछी जाती है तो आपको याद रखना है यहाँ की दशकीय वृद्धि दर कितनी है, 5.74%। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, संतुला देवी मंदिर कहाँ है? देखिए संतुला देवी का मंदिर है आपके देहरादून जनपद में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। संतुला देवी मंदिर देहरादून से 15 किलोमीटर की दूरी पर घने जंगलों के बीच संतौर नामक गढ़ में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में कितनी वृद्धि का लक्ष्य रखा गया है? तो देखिए ग्यारहवीं जो पंचवर्षीय योजना थी इसमें राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में 9.9% वृद्धि का लक्ष्य रखा गया था, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में उत्तराखंड का कौन सा नगर नदियों के संगम पर स्थित नहीं है? देखिए कौन सा नगर है जो कि नदियों के संगम पर स्थित नहीं है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हरिद्वार। हरिद्वार जो नगर है ये नदी के तट पर स्थित है लेकिन संगम पर स्थित नहीं है, तो आपका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देवप्रयाग की बात करें तो ये अलकनंदा और भागीरथी के संगम पर स्थित है। अलकनंदा व भागीरथी के संगम पर स्थित है देवप्रयाग टिहरी जनपद में। रुद्रप्रयाग स्थित है आपके अलकनंदा व मंदाकिनी नदी के संगम पर। और आपका कर्णप्रयाग है अलकनंदा और पिंडर नदी के संगम पर, तो याद रहना चाहिए आप लोगों को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक नगर नदियों के संगम पर स्थित है? तो बताइए, जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कौन सा नगर है जो कि नदियों के संगम पर स्थित है। तो देखिए दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा टिहरी। टिहरी जो है ये नदियों के संगम पर स्थित है। किन दो नदियों के संगम पर स्थित है टिहरी? अगर आपको आंसर आता है तो आप कमेंट करके बताएँ कमेंट सेक्शन में। अगला देखेंगे, शिवानंद नौटियाल के अनुसार वैदिक कालीन कुभा नदी आज की उत्तराखंड की प्रमुख नदी कौन सी है? तो देखिए शिवानंद नौटियाल के अनुसार वैदिक कालीन कुभा नदी आज की उत्तराखंड की कौन सी प्रमुख नदी है? ये है मंदाकिनी नदी। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए मंदाकिनी नदी रुद्रप्रयाग जनपद के मदरांचल श्रेणी के चौराबाड़ी चौरा बाड़ी ग्लेशियर से निकलती है, जिसकी सहायक नदी है मधुगंगा। इसकी सहायक नदी कौन सी है पूछ ली जाए तो मधुगंगा इसकी सहायक नदी है। मधुगंगा में मंदाकिनी नदी का संगम होता है काली मठ के पास। चौराबाड़ी ग्लेशियर मंदाकिनी नदी का जल स्रोत है। केदारनाथ मंदिर जो है ये भी आपके मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है। तुलसीदास ने रामचरितमानस में मंदाकिनी को क्या कहा था ये भी पूछा जा सकता है। तुलसीदास ने रामचरितमानस में मंदाकिनी नदी को सुरसरी की धारा कहा है। अगला देखेंगे सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए। तो देखिए यहाँ पे सूची फर्स्ट में आपको हवाई पट्टी दी गई है, सूची सेकंड में आपको जिला दिया गया है। तो कौन सा हवाई पट्टी किस जिले में स्थित है ये बताना है। जॉली ग्रांट की बात करें तो ये हो गया आपका देहरादून में, फूलबाग है उधम सिंह नगर में, नैनी सैनी हवाई अड्डा है पिथौरागढ़ में, गौचर हवाई अड्डा है चमोली में। तो इस हिसाब से आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन सा? ऑप्शन सी, बिल्कुल यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे पुष्पावती को कब राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया? तो देखिए पुष्पावती राष्ट्रीय उद्यान तो है नहीं, आपको पता है कोई भी पुष्पावती राष्ट्रीय उद्यान नाम से राष्ट्रीय उद्यान नहीं है, लेकिन पुष्पावती राष्ट्रीय उद्यान ये किसका नाम है? फूलों की घाटी का प्राचीन नाम है, ये ध्यान रखेंगे। तो पॉइंट को भी आप अच्छे से ध्यान दीजिएगा। पुष्पावती ये किसका? फूलों की घाटी का प्राचीन नाम है। तो इस पॉइंट को आपको याद रखना है। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान जो है ये चमोली में नर एवं गंधमादन पर्वतों के मध्य स्थित है और यहाँ पर कौन सी नदी बहती है? पुष्पावती नामक नदी बहती है, इसलिए इसे पुष्पावती भी कहा जाता है फूलों की घाटी को। फूलों की घाटी की खोज 1931 में फ्रैंक स्माइथ द्वारा की गई और यह राष्ट्रीय उद्यान 87.5 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। और देखिए फ्रैंक स्माइथ की पुस्तक है द वैली ऑफ फ्लावर, जिसमें फूलों की घाटी की चर्चा की गई है। फूलों की घाटी को 1982 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। नेशनल पार्क इसे कब घोषित किया गया? 1982 में। और 14 जुलाई 2005 को इसे यूनेस्को में विश्व धरोहर घोषित किया गया।
फूलों की घाटी की समुद्र तल से ऊंचाई की बात करें तो 3600 मीटर इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है। उपनाम पूछ लिए जाएँ क्या क्या इसके उपनाम है तो केदारजू, बैकुंठ, इसके अलावा भ्यूडार, पुष्पावली, फ्रैंक स्माइथ घाटी, ये इसके कुछ उपनाम हैं फूलों की घाटी के, तो ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है चांचरी क्या है? तो देखिए चांचरी जो है ये एक नृत्य है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चांचरी नृत्य गढ़वाल क्षेत्र में स्त्री व पुरुषों द्वारा किया जाता है। यह नृत्य बसंत ऋतु, किस ऋतु में? बसंत ऋतु की चांदनी रात में किया जाता है। कुमाऊं क्षेत्र में चांचरी नृत्य को क्या कहा जाता है, पूछ लिया जाए तो देखिए कुमाऊं क्षेत्र में इसे झोड़ा कहा जाता है, झोड़ा नृत्य से कहा जाता है कुमाऊं क्षेत्र में। झोड़ा नृत्य कुमाऊं में होली के बाद बड़ी उमंग के साथ किया जाता है। आप लोगों को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो जल्दी से आप सभी लोग लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। आप लोगों के लिए ही इतनी सारी मेहनत यहाँ पे की जा रही है Study with Aim के द्वारा, ताकि आप लोगों को वीडियो वीडियो एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्प मिल पाए। तो आप सभी लोग इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल अभी भी आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए एक एक फैक्ट आपको यहाँ पे बताया जा रहा है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कोई भी फैक्ट जो होता है ना उन्हें नोट डाउन आप लोग ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आप ना भूल लें उसको, बाद में भी आप उसको रिवाइज कर पाएँ। चलिए नेक्स्ट है आपका दून घाटियाँ कहाँ स्थित है? दून घाटियाँ आपके बाह्य हिमालय के तलहटी क्षेत्र में स्थित हैं, बाह्य हिमालय क्षेत्र की तलहटी में स्थित हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए दून घाटियों की औसत ऊंचाई 350 से लेकर 750 मीटर तक होती है। पूर्वोत्तर भाग में दून घाटियों को क्या कहा जाता है? द्वार कहा जाता है। राज्य का सबसे बड़ा दून है देहरादून, आप सभी को पता होगा। इसकी लंबाई की बात करें देहरादून की तो 75 किलोमीटर व चौड़ाई 24 से 32 किलोमीटर, 24 से 32 किलोमीटर है चौड़ाई इसकी। तो लंबाई और चौड़ाई दोनों याद रखेंगे। देहरादून की कितनी है? पतली तथा कोटा नामक जो दून है ये नैनीताल जिले में स्थित है। पतली दून नैनीताल के कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के बीच स्थित है। कोठारी व चौखम दून कहाँ पर स्थित है पूछ लिया जाए। चलिए इसका आंसर आप लोग ही दीजिएगा, कोठारी व चौखम दून किस जनपद में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चिपको आंदोलन कब शुरू किया गया था? चिपको आंदोलन शुरू किया गया था, कब किया गया था? 1974 में। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा 1974 75, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। चिपको आंदोलन 1974 में चमोली जनपद के रेणी गांव में प्रारंभ हुआ, जिसके प्रणेता कौन थी? गौरा देवी। गौरा देवी इस आंदोलन के प्रणेता थी। चिपको आंदोलन में गौरा देवी के साथ 21 महिलाओं ने भाग लिया था और इस आंदोलन को शिखर तक पहुंचाने का श्रेय सुंदरलाल बहुगुणा एवं चंडी प्रसाद भट्ट को जाता है। चलिए अगला देखेंगे, क्या है इस जंगल के उपकार? मिट्टी, पानी और बयार। पानी और बयार जिंदा रहने के आधार, यह नारा कब दिया गया? तो देखिए यह नारा दिया गया 1977 में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। चिपको आंदोलन की महिलाओं ने 1977 में यह नारा दिया था, यानी कि ये नारा जो है ये किससे संबंधित है, किस आंदोलन से? चिपको आंदोलन से। अगला देखेंगे, पर्यावरण संरक्षण हेतु रक्षा सूत्र आंदोलन कब शुरू हुआ था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए पर्यावरण संरक्षण हेतु यह आंदोलन शुरू हुआ था, रक्षा सूत्र आंदोलन, और ये शुरू हुआ उन्नीस सौ चौरानवे में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए पर्यावरण से संबंधित कई आंदोलन का उत्तराखंड जनक रह चुका है। इन्हीं में से एक आंदोलन था रक्षा सूत्र आंदोलन, जो कि उन्नीस सौ चौरानवे में कहाँ पर हुआ था? टिहरी में हुआ था। टिहरी के भिलंगना क्षेत्र के खवाड़ा गांव में शुरू हुआ और यह आंदोलन धीरे-धीरे आसपास के जिलों तक फैल गया। चिपको आंदोलन की तरह ही इस आंदोलन में भी महिलाओं द्वारा वृक्षों की रक्षा हेतु कदम बढ़ाए गए थे। इस आंदोलन के प्रणेता कौन थे? अगर आपको आंसर आता है तो आप कमेंट करके बताइएगा, रक्षा सूत्र आंदोलन के प्रणेता कौन थे। अगला क्वेश्चन है, देश की सबसे प्रमुख रेलगाड़ी शताब्दी एक्सप्रेस उत्तराखंड के किस नगर की नई किस नगर को नई दिल्ली से जोड़ती है? तो देखिए देश की सबसे प्रमुख रेलगाड़ी शताब्दी एक्सप्रेस उत्तराखंड के किस नगर को नई दिल्ली से जोड़ती है ये बताना है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे देहरादून। अगला देखेंगे, उत्तराखंड में भगवान राम का एकमात्र मंदिर किस स्थान पर है? तो देखिए उत्तराखंड राज्य में भगवान राम का एकमात्र मंदिर है देवप्रयाग में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देवप्रयाग में भगवान राम का रघुनाथ मंदिर किस शैली में स्थित है? द्रविड़ शैली में, यानी कि इस मंदिर की शैली है द्रविड़। और रघुनाथ मंदिर के द्वार पर मथुरा बौराणी का एक लेख है जो कि पृथ्वीपति शाह के समय का था। देवप्रयाग का अन्य नाम क्या है पूछ लिया जाए तो सुदर्शन क्षेत्र एवं इंद्र प्रयाग इसका अन्य नाम है। महाभारत में देवप्रयाग को समस्त तीर्थों का शिरोमणि एवं समग्र पापों का विनाशक बताया गया है। देवप्रयाग में अलकनंदा एवं भागीरथी का संगम होता है। और लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का, उत्तराखंड राज्य में आय का मुख्य स्रोत क्या है? तो देखिए उत्तराखंड राज्य में आय का मुख्य स्रोत है पर्यटन। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। तो ओके गाइज, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।